फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोगों के सामने एक नई सीरीज़ लेके आई हूँ। नई सीरीज़ मीन्स मीन्स ये नहीं कि मैं कोई और वीडियो लेके आई हूँ, मैं polity pt365 की वीडियो लेके आई हूँ, लेकिन नई ये होगी कि अब मैं economics की पढ़ाऊँगी आप लोगों को, क्योंकि पॉलिटी का मैंने कंप्लीट करा दिया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस दिख जाए, पॉलिटी की आप सारी वीडियोस प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। ओके, सारा मैंने अरेंज कर दिया है part one, part two, part three type से, तो सीरीज़ में अरेंज है। आप जाओ एक एक करके सारे वीडियोस को देखो, और ज़्यादा टाइम नहीं, चार से पाँच आवर में आपके ये फुल्ली कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आपका एक pt365 वो भी हिंदी में अच्छे से इफ़ेक्टिव टाइप से आपका अगर चार से पाँच घंटे में कंप्लीट हो जाता है तो इससे बेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता है। ओके, तो आप जाओ। और एक चीज़ मैं आपको और बता देती हूँ कि इसमें थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग लॉन्ग जा सकता है, क्योंकि economics का थोड़ा सा होता है ज़्यादा कंटेंट, आपको भी पता होगा। तो economics के कंटेंट थोड़े ज़्यादा हैं, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा आपका वीडियोस लॉन्ग लॉन्ग भी हो सकता हो सकता है। तो आप प्लीज़ पेशेंस बनाए रखें और मेरे साथ साथ वीडियो वॉच करते जाएं, ताकि आप लोगों का भी साथ साथ कंप्लीट होते जाएगा। ओके, और फर्स्ट है हमारा ये राजकोषीय नीति, सेकंड टॉपिक है बैंकिंग और मौद्रिक नीति। आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो pt365 बनाया जाता है वो सारा टॉपिक बहुत ही रेलेवेंट होता है, मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसके सारे पॉइंट्स रहते हैं, सारा जो भी न्यूज़ है, स्टैटिक पोर्शन इसमें ऐड है, सब कुछ आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही है। क्योंकि ये मंथली जो मैगजीन्स आते हैं, जो एक साल का मंथली मैगजीन रहता है, आप यहाँ पे देख सकते हो मई 2020 से जैन 2021 तक का इसमें फुली जो कवर है मैगजीन, तो मैगजीन को ही इसमें शॉर्ट करके जो रेलेवेंट है उसको ऐड किया जाता है। तो इससे भी ज़्यादा शॉर्ट कुछ हो नहीं सकता है। अगर आपको, आप कहते हो कि वीडियो शॉर्ट बनाइए और अगर आप सोच रहे हो कि मैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको बता देती हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी फैक्ट इसमें दिए हैं सारा कुछ रेलेवेंट है, सब कुछ आपको पढ़ना है। हाँ, थोड़ा कुछ जो मैं हाईलाइट करती हूँ उसे आप अच्छे से ध्यान में रखें, जैसे कि पॉलिटी में कुछ आर्टिकल्स हो गए तो वो सब आपको याद करने की ज़रूरत है। ओवरऑल आप समझ लोगे तो आपका काम बन जाएगा, ठीक है। क्योंकि यूपीएससी में अब आप देख रहे हो कि एग्ज़ाम जो हो रहा है prelims का, उसमें आपका कंसेप्ट, कंसेप्चुअल ज़्यादा क्वेश्चन आता है, मतलब आपका कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फैक्ट से आपको क्वेश्चन आते हैं बट उतना क्वेश्चन नहीं आता है फैक्चुअल, ठीक है। तो नो डाउट फैक्चुअल भी आता है, आपको फैक्ट भी याद करने हैं, लेकिन कंसेप्ट आपको क्लियर पहले करना है, इसलिए आप कंसेप्ट पे ध्यान दो। और कॉन्सेप्ट आपका तभी क्लियर होगा जब आप अच्छे से फुली मतलब कंप्लीट एनालिसिस देखोगे। तो इसीलिए मैं आपको फुली कंप्लीट एनालिसिस दूंगी, सब कुछ सही रहेगा।
बट आप ये मत सोचना कि मैं आपको रिलेवेंट नहीं दे रही हूँ, मैं आपको लॉन्ग वीडियोस दे रही हूँ, शॉर्ट करके मैं दूँ, तो ये सब सही नहीं होगा, क्योंकि pt365 खुद एक बहुत ही रेलिवेंट चीज़ है, उसमें आप कुछ छाँट नहीं सकते। मतलब कि इवन अगर आप सोचोगे तो थोड़ा सा कंसेप्ट के लिए तो इतना पढ़ना ही पड़ता है, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम विद वेस्ट ना करते हुए मैं स्टार्ट करती हूँ। अच्छा, मैं आप लोगों को एक और बात कहती हूँ कि जैसे कि आप लोग मतलब अब तो economics के लेक्चर शुरू हो गए, इसमें थोड़ा सा वीडियोस भी आपको लॉन्ग लॉन्ग बनेगा, और मैं मतलब कि पढ़ाने टाइम मतलब थोड़ा वक्त तो करना ही पड़ता है, टाइम तो देना ही पड़ता है ना, तो बट आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो दिल से, तो मुझे थोड़ा सा डिमोटिवेट फील हो रहा है। बट अगर आप लोग लाइक कर रहे हो, मतलब मेरी वर्क को थोड़ा पसंद कर रहे हो, तभी आप लोग शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नहीं तो कोई बाइंडिंग नहीं है। मैं आप लोगों को कोई ये नहीं कर रही हूँ कि नहीं आप लोग सब्सक्राइब ही करो, शेयर ही करो, आप लोग को जैसा भी लगे, लेकिन हाँ दिल से मेरा एक गुजारिश है आप लोग से कि प्लीज़ प्लीज़ शेयर करें, थोड़ा मतलब कि मुझे लगे कि हाँ मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सीरीज़ ला रही हूँ, तो आप लोग भी थोड़ी मेरी हेल्प कर रहे हो। तो आप लोग को जैसा लगे वैसा कीजिए, बट थोड़ी मेरी उम्मीद तो है ही आप लोगों से, बट नो वरी, मैं अपना कंटिन्यू तो करूँगी ही। तो फिर ठीक है, मैं फर्स्ट आज ये हमारा लेक्चर होगा। ये जो है ये बारकोड का है, ये नया इसमें आया है, तो ये बारकोड स्कैन करके आप क्विज़ लगा सकते हो। तो क्विज़ लगाना है आपको, जब आप ये देख लोगे, जैसे मैंने पॉलिटी कंप्लीट करा दिया, तो पॉलिटी का जब आप कंप्लीट देख लोगे वीडियोस के बाद आप ये बारकोड को क्विज़ को स्कैन करके आप क्विज़ लगाओ, फिर देखो कि कितने क्विज़ आप कर पाते हो, ठीक है। तो इसलिए ये क्विज़ दिया हुआ है, अच्छा है। आप वीडियो देखने के बाद, सारा कंप्लीट होने के बाद एक बार क्विज़ लगा के देखना, ठीक है। तो ये फर्स्ट हमारा आज का टॉपिक है फिस्कल पॉलिसी, ठीक है। तो फिस्कल पॉलिसी को मैं अच्छे से आपको पढ़ाऊंगी, एकदम आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। बस बने रहें आप मेरे चैनल पे, ओके। तो फिर फॉन्ट का है कि मैं फॉन्ट देखिए आप लोग फुल स्क्रीन में मैं फॉन्ट रख रही हूँ, मतलब कि इतना तो मेरा फुल स्क्रीन है, तो इतना में मैं फॉन्ट को रख रही हूँ। आप लोग भी स्क्रीन को रोटेट करके रखें फ़ोन को, ठीक है। तो आपको फॉन्ट फुल बड़ा बड़ा मिले, मीन्स साइज़ इसके बड़े मिलेंगे। और रेजोल्यूशन आप लोग थोड़ा बढ़ा के रखो, जैसे 144 में पी में देखोगे, टू फोर पी में देखोगे तो वो ठीक है, वो जैसे कि कुछ वीडियोस देखने के लिए रहते हैं तो ठीक है, बट पढ़ने वाला है कि आपको सारा मतलब कि जो है वर्ड अच्छे से दिखना चाहिए, तो 360 या 480 में आप देखो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करती हूँ।
राजकोषीय नीति फिस्कल पॉलिसी का फर्स्ट है सरकारी ऋण पर स्थिति पत्र, ठीक है। तो सरकारी ऋण पर स्थिति पत्र तो सुर्खियों में क्यों रहा है? तो हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी सरकारी ऋण पर स्थिति पत्र का नौवां संस्करण जारी किया है। स्थिति पत्र मतलब कि स्टेटस पेपर, ठीक है, कि उसकी स्थिति कैसी है। तो आप यहाँ पे अभी आपको और टॉपिक मिल जाएगा। तो नौवां संस्करण जारी है, तो आप याद रखना इसका कितना संस्करण है, नौवां संस्करण है, ठीक है, स्थिति पत्र का। तो अन्य संबंधित तथ्य क्या है कि इस स्थिति पत्र में वर्ष 2019 से 20 से 2021-22 तक की वित्तीय वर्षों के लिए केंद्र सरकार के ऋण प्रबंधन रणनीति शामिल किया गया है। मतलब कि जो केंद्र सरकार का तो 2019-20 और 21-22 का जो वित्तीय वर्ष का जो ऋण प्रबंधन होगा उसका कैसा रणनीति होगा इसमें लिखा गया है, ठीक है। उसका विवरण है जो सरकार की ऋण प्राप्ति से संबंधित योजनाओं के मार्गदर्शन में मदद करेगी, ठीक है। तो डीएमएस का उद्देश्य क्या है? यह सुनिश्चित करता है कि सरकार की वित्तीय पोषण आवश्यकता जो है और भुगतान दायित्व को जो वहनीय करने की जोखिम स्तर के अनुरूप न्यूनतम संभव लागत पर पूरा किया जाए। मतलब कि कम ला, मतलब कम लागत पर जोखिम को पूरा किया जाए, ठीक है, जोखिम ना हो वैसा। सरकारी ऋण प्रबंधन का महत्व क्या है? तो सरकारी ऋण का स्तर कम या अधिक जो भी हो तो निवेशकों के विश्वास को प्रभावित करता है, ठीक है। अगर कम हो तो भी निवेशक को कम विश्वास होगा और ज़्यादा हो तो इस टाइप से सरकार की राजकोषीय क्षमता को प्रभावित करता है ये, ठीक है। जैसे कि निवेशक अगर कम होंगे तो राजकोषीय जो है क्षमता वो खुद ब खुद प्रभावित होगी। तो निजी क्षेत्र के लिए क्राउडिंग आउट की स्थिति उत्पन्न करता है ये, ठीक है। क्योंकि इस इससे क्या होगा कि अगर कम हो गया तो निवेश, तो निजी क्षेत्र में निवेश कम आएंगे, तो निवेश कम होने से क्राउडिंग आउट की स्थिति होगी, ठीक है। तथा वाणिज्य बैंकों के लिए राजकोषीय दबाव का मार्ग प्रशस्त करता है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त यह भविष्य में मुद्रास्फीति जनित दबाव, विनिमय दर संबंधित जोखिम और उच्च करों जैसी स्थिति को भी उत्पन्न करता है, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां पहले हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, और उसका विवरण है। तो जैसे कि ऋण जीडीपी अनुपात, ठीक है, डेप्ट टू जीडीपी रेशियो। ऋण जीडीपी अनुपात देश के सकल घरेलू जो उत्पाद है जीडीपी है उसमें सार्वजनिक ऋणों के अनुपात को दर्शाता है, ठीक है। मतलब जीडीपी में कितना सार्वजनिक ऋण है उसके अनुपात को दर्शाता है। यह किसी विशेष राष्ट्र की उस क्षमता को प्रदर्शित करता है कि वह अपने ऋणों का भुगतान करने में कितना सम, समक्ष है, ठीक है। रोल रोल ओवर जोखिम, ये नेक्स्ट है रोल ओवर जोखिम है। ऋणों के पुनर्वित्तन से संबंधित एक जोखिम है, अर्थात विशेष रूप से नए ऋण पर लगाया जाने वाला ब्याज, जो नए ऋण पर जो लगाया जाने वाला पुराने ब्याज के ऋण पर लगाए जाने ब्याज से अधिक होगा, ठीक है। मतलब कि जो नया ऋण पे ब्याज लगेगा वो अधिक होगा पुराने ऋण के ब्याज की अपेक्षा, ठीक है। सामान्यतः परिपक्वता की अवधि जितनी कम होगी रोल ओवर जोखिम उतना ही अधिक होगा, ठीक है। अगर परिपक्वता की अवधि जो है मैच्योरिटी की वो अगर एक साल है तो उसमें जोखिम भी उतना ही होगा, और अगर दो साल है तो उतना कम होगा, ठीक है। मुद्रा या विदेशी मुद्रा विनिमय जोखिम, यह ऋण पोर्टफोलियो की सुभेद्यता से संबंधित है। इसके साथ साथ यह बाह्य ऋणों की मुद्रा की तुलना में घरेलू ऋणों में मूल्य में हुए ह्रास तथा सरकार की ऋण सेवा लागत से में संबंध वृद्धि से संबंधित है। ओके, अब राजस्व प्राप्तियों से किया गया ब्याज भुगतान, ठीक है, जो राजस्व प्राप्ति होती है उससे जो ब्याज भुगतान किया जाता है सरकार के द्वारा उस पे है। सरकार की राजस्व प्राप्ति से संबंधित ऋण के बदले चुकाए गए कुल ब्याज भुगतान का अनुपात है ये, ठीक है, रेशियो। फ्लोटिंग रेट बॉन्ड क्या है? इन प्रतिभूतियों को परिवर्तनशील कूपन दर पर जारी किया जाता है, ठीक है, परिवर्तनशील कूपन दर पर। सकल राजकोषीय घाटा, ठीक है, तो क्या है ये? जीडीपी से आशय राजस्व प्राप्तियों और गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों पर कुल व्यय की अधिकता से है, ठीक है। और क्या है कि इसके नेक्स्ट है अल्पावधि ऋण। अल्पावधि ऋण क्या है कि केंद्र सरकार की अल्पावधि ऋणों से आशय अगले 12 मंथ के भीतर परिपक्व होने वाले कुल ऋणों से है, ठीक है। मतलब जो ट्वेल्व एक साल के भीतर में अगर कोई ऋण परिपक्व हो जाए तो उसे अल्प अवधि ऋण कहेंगे। इसमें चौदह दिवसीय मध्यवर्ती ट्रेजरी बिल, नियमित ट्रेजरी बिल, आगामी एक वर्ष में परिपक्व होने वाली प्रतिभूतियां और एक वर्ष में क, एक वर्ष से कम परिपक्व अवधि वाले बाह्य ऋण सम्मिलित है, ठीक है। अब ट्रेजरी बिल देख लेते हैं कि ट्रेजरी बिल क्या होती है। तो ट्रेजरी बिल वे रियायती उपकरण है जो सरकार को अपनी अल्पकालिक नकदी प्रभाव से असंतुलन का प्रबंधन करने में सहायता करते हैं, ठीक है। वर्तमान में केंद्र सरकार 19, 182 और 364 दिन की अवधि वाली ट्रेजरी बिल जारी जारी करता है। तो आप ये टाइम पीरियड याद रखना कि इक्यानवे दिन, एक सौ बिरासी दिन और तीन सौ चौंसठ दिन, तीन सौ पैंसठ से एक सौ एक दिन कमी है, ठीक है। तो इन तीनों मतलब कि अवधि का ट्रेजरी बिल सरकार ये करता है जारी, ओके।
चौदह दिवसीय इंटरमीडिएट ट्रेजरी बिल, ठीक है, आई टी बी एस, इससे आशय गैर विपणन योज-, योग्य उपकरण से है जो राज्य सरकार को जारी किए जाते हैं ताकि उन्हें एक निश्चित ब्याज दर पर, एक निश्चित ब्याज दर पर अल्पकालिक कालिक अधिशेष नकदी को परिनियोजित करने में सक्षम बनाया जा सके। ओके, अब ये है संधारणीय ऋण प्रबंधन के प्रति केंद्र सरकार का दृष्टिकोण। अब संधारणीय ऋण प्रबंधन के प्रति केंद्र सरकार का दृष्टिकोण देखते हैं तो ऋण प्रबंधन के लिए समर्पित एजेंसी जो है, संस्थागत रूप से सरकार ने एक वैधानिक सार्वजनिक ऋण प्रबंधन एजेंसी पीडीएमए की स्थापना करने का निर्णय लिया है। ठीक है, ये क्या करेगा कि जो ऋण प्रबंधन होगा उसके लिए ये समर्पित होगा। कौन सा? सार्वजनिक ऋण प्रबंधन एजेंसी। ठीक है, इसकी स्थापना करेगी सरकार ताकि भारत के बाह्य व घरेलू दोनों ऋणों को एक ही एजेंसी के अंतर्गत लाया जा सके। ओके, इस दिशा में उठाया गया पहला कदम वर्ष 2016 में वित्त मंत्रालय के बजट प्रभार के भीतर एक सलाहकार निकाय के रूप में सार्वजनिक ऋण प्रबंधन प्रकोष्ठ की स्थापना करना है। ठीक है, अब क्या है मध्य अवधि ऋण प्रबंधन के लिए सरकारी रणनीति। ठीक है, अब मध्य अवधि के लिए था, ये संधारणीय अवधि के लिए था। ठीक है, अब मध्य अवधि के लिए क्या है कि 2019 से 22 सरकार द्वारा इसके तहत कई कदम उठाए जाएंगे जो कि निम्नलिखित तीन व्यापक स्तंभों पर आधारित होंगे। जैसे कि पहला है निम्न ऋण की निम्न लागत, ठीक है, ऋण पोर्टफोलियो की परिपक्वता अवधि को बढ़ाना, ठीक है, परिपक्व मतलब कि मेच्योरिटी की जो पीरियड होगी, ड्यूरेशन होगी, उसको बढ़ाना। अर्थव्यवस्था में प्रचलन ब्याज दरों के अनुरूप अल्प बचत योजना पर पीएफ, विशिष्ट प्रतिभूति आदि जैसे अन्य उपकरणों पर ब्याज दरों की युक्तिकरण करना। और थर्ड है आर्थिक मामलों के विभाग के उन अन्य प्रभारों को सलाह देना जो बाह्य ऋणों के मामले में संलग्न हो है, जैसे कि इन ऋणों की लागत, अवधि, मुद्रा इत्यादि जैसे विषयों पर, ताकि इन बाह्य ऋणों की सर्वोत्तम शर्तों पर प्राप्त किया जा सके। ठीक है, तो ये आप लोग एक बार चार्ट देख लेना, परसेंटेज ऑफ जीडीपी है यहाँ पे, ये डिक्रीजिंग है और ये इंक्रीजिंग है। ओके, 2017 का है और ये 2018 का है सब कुछ। जैसे कि ये पब्लिक डेप्ट का दिया है, ये इंटरनल डेप्ट का दिया है, मार्केटेबल डेप्ट का दिया है, नॉन मार्केटेबल एक्सटर्नल डेप्ट, अदर लाइबिलिटीज डेप्ट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट और जनरल जन, मतलब कि जनरल जनरल। ओके, तो ये है, आप देख लेना इसे अच्छे से। उसके बाद क्या है, कि इत्यादि जैसे विषयों पर ताकि बाह्य ऋणों को सर्वोत्तम शर्तों पर प्राप्त किया जा सके। ओके, ये थर्ड हो गया। अब जोखिम न्यूनीकरण, जोखिम न्यूनीकरण क्या है? कुछ संकेतों के, थोड़ा सा फॉन्ट बड़ा कर लेती हूँ। कुछ संकेतों के लिए मानदंड निर्धारित करना, जैसे कि अल्पावधि ऋण, बाह्य ऋण व फ्लोट, फ्लोटिंग रेट डेप्थ इत्यादि का अंश निर्धारण करना, ताकि रोल ओवर जोखिम के साथ साथ ब्याज दरों व विनिमय दरों में होने वाले परिवर्तन से जुड़े जोखिम के संदर्भ में जोखिम को कम किया जा सके। ओके, अब ब्याज का विकास क्या है कि बाजार का विकास, सॉरी, बाजार ऋण कार्यक्रम में पारदर्शिता बनाए रखना, ठीक है, नियमित रूप से निवेशकों के साथ संपर्क बनाए रखना, इन सबसे क्या होगा, बाजार का विकास होगा। तथा अन्य हितधारकों के साथ परामर्श करना, विभिन्न प्रकार के उपकरण जारी करना, ठीक है, ताकि निवेशक अपने पोर्टफोलियो को अधिक कुशलता से प्रबंधित कर सके। ओके, ये नेक्स्ट है पॉइंट, बड़े पैमाने पर वांछनीय अवधि वाले मानदंडों का निर्माण करना ताकि निवेशकों की भागीदारी और तरलता को बढ़ाया जा सके। ठीक है, घरेलू निवेशक आधार के विकास का समर्थन करना, विदेशी निवेशकों के लिए सरकारी प्रतिभूति बाजार को खोलना। ओके, अब यहाँ पे है, ये बॉक्स में देख लेते हैं क्या दिया है। ऋण संधारणीय के संकेतों पर भारत का प्रदर्शन। ठीक है, अब ऋण संधारणीय जो संकेतों हैं उसमें भारत का कैसा प्रदर्शन है, इसमें हम लोग देखेंगे। स्थिति पत्र या फिर स्टेट पेपर जो है, स्टेटस पेपर के अनुसार वर्तमान में सरकार के ऋण प्ले पोर्टफोलियो अनुकूल संधारणीय संकेतों को दर्शाता है। ठीक है, क्या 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 दर्शाता है तो देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, जीडीपी के प्रतिशत के रूप में एक सकल राष्ट्रीय घाटा में वर्ष 2012 से 13 के बाद में गिरावट दर्ज की गई है। ओके, तो ये पॉइंट भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। ठीक है, उसके बाद अल्प अवधि ऋणों का अंश सुरक्षित सीमा के भीतर है। ओके, और वर्ष 2005 से 12 के दौरान हुई कुल वृद्धि के बाद से स्थिर बना हुआ है। सरकार ने रोल ओवर जोखिम को कम करने के लिए एक जागरूक रणनीति अपनाई है। ठीक है, अधिकांश सरकारी ऋण स्थायी या निश्चित ब्याज दरों पर जारी किए गए हैं तथा वर्ष 2019 में अस्थायी आंतरिक ऋणों का अंश जीडीपी में केवल 0.9% था, जो कि बजट पर ब्याज दर की अस्थिति के प्रभाव को कम करता है। ठीक है, बाह्य ऋणों का निम्न अंश या द, यह दर्शाता है कि मुद्रा जोखिम और स्थिति अंतर्राष्ट्रीय पूंजी बाजार के प्रति ऋण पोर्टफोलियो की संवेदनशीलता पर्याप्त नहीं है। ओके, अब राज्य सर, जो राज्य सरकार के ऋण है उसको भी देख लेते हैं। तो राज्य सरकार के ऋण को क्या है कि राज्यों, राज्य का ऋण जीडीपी अनुपात वर्ष 2018 के two point five point zero, twenty five point zero percent से घटकर, ठीक है, वर्ष 2019 में 24.8% हो गया है। ठीक है, मतलब कम हुआ है। राज्य सरकारों के समग्र ऋण पोर्टफोलियो में सार्वजनिक ऋण की हिस्सेदारी में वृद्धि हुई है और इस हिस्से, इसका हिस्सा उनके सकल घरेलू उत्पाद का 19.1% रहा है। ठीक है, सार्वजनिक ऋणों में बाजार ऋणों के हितधारकों में वृद्धि हुई है, जबकि राष्ट्रीय अल्प बचत कोष जो है से प्राप्त ऋणों में अत्यधिक गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, वर्ष 2012 में 24.4% के उच्चतर स्तर से गिरकर 2019 में 9.4% रह गई है। ठीक है, विगत कुछ वर्षों में केंद्र से प्राप्त होने वाले ऋणों में कमी आई है और 2019 में कुल देनदारी में केवल 3.5% रह गया है। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा है। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सरकारी वित्तीय के संबंध में अन्य घटनाएँ। ठीक है, तो उपकर और अधिभार, ठीक है, शेष और सब चार्जेस, तो सुर्खियों में क्यों रहा है ये, तो ये सुर्खियों में क्यों रहा है ये भी देख लेते हैं। तो केंद्रीय करों में विभाज्य पुल, ओके, में केंद्रीय करों में विभाज्य पुल जो है डिविजिबल पूल में राज्यों का हिस्सा वित्त वर्ष 2019 के three thirty six point six percent से तीव्र गति से कम होकर वित्त वर्ष 2020 में 32.4% हो गया है। ओके, अन्य संबंधित तथ्य देख लेते हैं। तो चौदहवां जो वित्त आयोग था उसमें अनुशंसा की गई है कि twenty percent, twenty four percent, sorry, forty two percent से कम है। ठीक है, अब आर्टिकल टू दो सौ सत्तर है जो केंद्र को उपकर और अधिभार आरोपित करने की अनुमति जो प्रदान करता है, जिसे केंद्र और को राज्य सरकारों के साथ साझा करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, मतलब जो ये उपकर और अधिभार है वो केंद्र सरकार राज्य सरकारों के साथ शेयर नहीं करेगा। ओके, जहां उपकर किन्हीं विशिष्ट उद्देश्यों के लिए आरोपित किए जाते हैं वहीं अधिभार करों पर आरोपित कर होते हैं। ठीक है, टैक्स ऑन टैक्सेस। ठीक है, तो आप समझ गए हो कि उपकर क्या है और अधिभार क्या है। हालाँकि इन दोनों की प्रवृत्ति अस्थायी होती है, जैसे कि स्वच्छ भारत अभियान संबंधित पहलों के के वित्तीयन हेतु स्वच्छ भारत उपकर, ठीक है, पचास लाख रुपए से अधिक आय होने पर दस प्रतिशत अधिभार आरोपित किया जाता है, ठीक है। अधिभार के आरोपण के समय उसके उद्देश्य को निर्धारित करने की आवश्यकता नहीं होती है। यह संघ सरकार के विवेक पर निर्भर करता है, ओके। मतलब सरकार के विवेक पर ही यह निर्भर करता है कि वह अधिभार के माध्यम से उगाए गए धन का प्रयोग किस प्रयोजन से करेगा, ओके। राज्य की चिंताएँ क्या है? राज्यों द्वारा इन करों को की स्थायी प्रकृति का विरोध किया जा रहा है तथा उनके द्वारा यह मांग की गई है कि या तो उन्हें समाप्त कर दिया जाए अथवा एक निर्दिष्ट अवधि से आगे जारी रखे जाने पर स्थिति में उन्हें विभाज्य पुल का हिस्सा बनाया जाए, ठीक है। केंद्र द्वारा उपकरों का उपयोग राज्यों के प्रशासनिक अधिकार क्षेत्रों में प्रवेश करने हेतु एक साधन के रूप में किया जा रहा है, जैसे कि कृषि कृषि कल्याण उपकर और स्वच्छता, स्वच्छ भारत उपकर पर उपकर, ठीक है। सरकारी उधार, अब नेक्स्ट है सरकारी उधार। तो जैसे हाल में वित्त मंत्रालय ने रिजर्व बैंक के परामर्श से वित्त वर्ष 2020-21 के लिए सकल बाजार ऋण लक्ष्य को बढ़ाकर 12 लाख करोड़ रुपए कर दिया है, ओके। इससे संबंधित तथ्य क्या है कि भारत अपने राजस्व अथवा व्यय के मध्य असंतुलन को समाप्त करने के लिए सरकारी प्रतिभूति जो जी सेक और ट्रेजरी बिल जारी करके उधार लेती है, ठीक है। उधार उधार सरकार द्वारा लिया गया ऋण है जो जो बजट संबंधित दस्तावेजों में पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत शामिल है। जैसे कि देखिए, अब क्या है कि सरकार जो है ऋण किस किससे लेती है, तो या तो अपनी सिक्योरिटी से लेगी जी सेक से, या फिर ट्रेजरी बिल से, या तो वो आरबीआई से लेगी, ठीक है। तो वही इसमें बता रहा है कि जो सरकार उधार जो उधार लेती है, लिया गया जो ऋण है वो बजट संबंधित दस्तावेजों में पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत शामिल होता है, ठीक है। तो वो कहाँ शामिल होता है, पूंजीगत प्राप्तियों में, ठीक है। एक राजस्व प्राप्तियाँ होती है, राजस्व प्राप्तियाँ में जो जैसे कि टैक्स से होता है, जिसमें आपको फिर से ब्याज ना देना पड़े, पैसा को चुकाना ना पड़े, और प्राप्तियाँ जो पूंजीगत प्राप्तियाँ होती है उसमें आपको पैसा फिर से चुकाना होता है। जैसे कि आप उधार ले रहे हो तो जैसे कि सरकार अपना सिक्योरिटी बेच के उधार ले रहा है पैसा, तो उसको फिर सिक्योरिटी खरीदने के लिए पैसे भी देने पड़ते हैं, तो ये होता है पूंजीगत प्राप्तियाँ, ठीक है।
तो वन सेकेंड, हाँ, उधारी में वृद्धि के कारण निवल कर राजस्व में अपेक्षित कमी हो जाती है, ठीक है, जो कर का राजस्व होता है उसमें कमी आ जाती है। शेयर बाजारों में रिकॉर्ड में मंदी, निवेशकों के माध्यम से धन जुटाना कठिन बन बना दिया है, ठीक है। ब्याज में बढ़ोतरी, जैसे हाल ही में राहत आय हस्तांतरण और समर्थन उपाय आदि के लिए वन पॉइंट सेवन लाख करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है, ठीक है। राहत में बढ़ोतरी कर देते हैं, सब्सिडी को ज़्यादा ही दे देते हैं, तो इस इन सबसे भी इसमें हो जाता है, ठीक है। बढ़ती उधारी से बॉन्ड बाजार पर दबाव पड़ सकता है तथा निजी क्षेत्र के लिए क्राउडिंग आउट जो है उसकी समस्या उत्पन्न हो जाती है। राजकोषीय घाटे में तेजी से बढ़ने की संभावना होती है। राजकोषीय घाटे जो है वो भी तेजी से बढ़ने लगता है, जो यह दर्शाता है कि अर्थव्यवस्था को कोविड नाइन्टीन के प्रतिकूल प्रभावों से बचाने के लिए सरकार के पास बड़े पैमाने पर वित्तीय प्रोत्साहन के लिए सीमित विकल्प हैं। ओके, अब नेक्स्ट है हमारा कि राज्य राज्य के लिए उधार पर सीमाएं। अब बोरोइंग लिमिट फॉर स्टेट। अब स्टेट तो बोरो करता है बट उसकी कुछ सीमाएं भी है। तो क्या है कि केंद्र ने हाल हाल में केंद्र ने चालू वित्त वर्ष के लिए राज्य की उधार सीमा को उनके सकल राज्य घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत से घटा बढ़ाकर पाँच प्रतिशत कर दिया है, ठीक है। हालांकि उसके उनके द्वारा किए जाने वाले विशिष्ट सुधार सुधारों के अधीन है। ओके, तो देखिए गंतव्य है कि कुछ अन्य संबंधित तथ्य हैं। गंतव्य है कि राज्य द्वारा राजकोषीय उत्तरदायी और बजट प्रबंधन जो है एफ आर बी एम अधिनियम के तहत निर्धारित उधार सीमा जो है तीन प्रतिशत थी, ठीक है। वर्तमान में बढ़ोतरी का आग्रह किया जा रहा है उसमें पाँच प्रतिशत के लिए, ठीक है। दो सौ आधार अंकों की इस वृद्धि में से पचास आधार अंकों तक के उधार शर्त रहित होंगे, जबकि एक सौ पचास आधार अंकों के उधार सशर्त होंगे, जिसमें शामिल है एक राशन एक राष्ट्र एक राशन कार्ड का सार्वभौमिक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, विद्युत वितरण, शहरी स्थानीय निकाय के राजस्व से संबंधित सुधारों के लिए सौ अंक निर्धारित किए गए हैं, ठीक है। अभी पहले बॉक्स देख लेते हैं, उसके बाद इसका पॉइंट्स देखेंगे। जो F R B M act है दो हज़ार तीन का, ठीक है, तो ये क्या है, एफ आर बी एम अधिनियम के अंतर्गत राजकोषीय घाटे को कम करने हेतु वित्तीय अनुशंसा की एक संरचना स्थापित की गई है, ठीक है। इसके अतिरिक्त इस अधिनियम के तहत सरकार द्वारा राजकोषीय घाटे को 31 मार्च 2021 तक घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत, ठीक है, तक सीमित करने का लक्ष्य निर्धारण किया गया है। ओके, अम, इसलिए 31 मार्च अब बीत चुका है, इसलिए ये लोग अब बढ़ाने का बात लाए हैं। सरकार द्वारा मान्यता सामान्यतः अपने घाटे की पूर्ति आरबीआई से ऋण लेकर या ट्रेजरी बिल या बॉन्ड जैसे विभिन्न प्रपत्रों को जारी करके पूंजी बाजार के माध्यम से धन जुटा कर की जाती है, ठीक है। राज्यों राज्यों के अपने एफआरबीएम अधिनियम है जो उनके वार्षिक बजट को सकल राज्य घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत तक सीमित रखने का लक्ष्य निर्धारित करते हैं, ओके। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसका जो सब पॉइंट था, इसमें से प्रत्येक सुधार का भारित 25 अंक आधार अंक है। इसके अतिरिक्त यदि उपयुक्त चार सुधार क्षेत्रों में से कम से कम तीन में उल्लेखनीय सफलता अर्जित कर ली जाए तो अतिरिक्त उधारी के लिए पचास अंक प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। ये थोड़ा ये कुछ कंडीशंस दिया गया है। वन राशन कार्ड वाला है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का है, अर्बन लोकल बॉडीज का है और पावर सेक्टर का है। जैसे one ration card, one nation one ration card का जो है वो देख लेते हैं। तो इसमें क्या किया गया है कि आधार, आधार के बारे में दिया गया है, seed, seed all the ration, ration cards from the respective state, ठीक है। सारे मतलब कि आधार, जैसे कि आधार इसमें मतलब कि जुड़ जाएगा। और क्या बोल रहा है कि सारा रिस्पेक्टिव जो स्टेट है सबका एक साथ जो वन राशन कार्ड वाला है। Install point of sale machine in all fair price shop in the state, मतलब कि हर स्टेट में आप एक ही मतलब प्राइस पे खरीद सकते हो। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, स्टेट लेवल पे है, और make inspection random, randomised with prior notice and full transparency, okay. Prior notice पे हो और फुल ट्रांसपेरेंसी हो इसमें, ठीक है। और फिर थर्ड है पावर सेक्टर पे रिड्यूस एटीसी लॉस, लॉसेस जो है इसका रिड्यूस करे, reduce A C S A R R gap, ठीक है। और provide power subsidy to farmer through DBT, direct benefit transfer, okay, DBT. Urban local bodies जो है notify properly tax floor rates जो है उसको टैक्स फ्लोर रेट्स को के बारे में उसको अच्छे से नोटिफाई किया जाए in consonance with circle property rates, okay. Notify water and sewage charges, water और सीवेज चार्जेस का उसको नोटिफाई किया जाए अच्छे से, तब सब कुछ ठीक से चलेगा, ओके। उसके बाद क्या है, संबंधित केंद्रीय विद्युत आवास और शहरी कार्य वाणिज्य उद्योग मंत्रालय व खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय इन सुधारों के संदर्भ में राज्य प्रदर्शन की निगरानी और मूल्यांकन करेंगे, ओके। अब ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, सचिव के आधार प्राप्त समूहों और परियोजनाओं का विकास प्रकोष्ठ, ठीक है, पी डी एस। हाल ही में केंद्र सरकार ने भारत में निवेश को आकर्षित करने के लिए मंत्रालयों और विभागों के सचित सचिवों के एक अधिकार को एक अधिकार प्राप्त समूह और परियोजना विकास प्रकोष्ठ की स्थापना की मंजूरी दी है। ओके, क्या है ये ई जी ओ एस? तो ई जी ओ एस की संरचना क्या है कि कैबिनेट सचिव द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाएगी। नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी इसके सदस्य में शामिल होंगे। अन्य सदस्य क्या है? उद्योग, आंतरिक व्यापार, वाणिज्य, राजस्व और आर्थिक मामलों के विभाग सहित विभिन्न विभागों के सचिव इसमें होंगे शामिल। इसका उद्देश्य क्या होगा कि निवेश में संबंधित नीतियों के विषय में विभिन्न विभागों और मंत्रालयों के मध्य सामंजस्य स्थापित करना तथा समयबद्ध स्वीकृतियां सुनिश्चित करना, फास्ट ट्रैक निवेश मंजूरी के माध्यम से निवेश आकर्षित करना और वैश्विक निवेशकों को निवेश समर्थन तथा सुविधाएं उपलब्ध करवाना। ठीक है, लक्षित तरीकों से शीर्ष निवेशकों की ओर से आने वाले निवेशकों को सुविधाजनक बनाना और निवेशक परिदृश्य में नीतिगत स्थायित्व और सामंजस्य स्थापित करना। ठीक है, विभागों द्वारा रखे गए निवेश प्रस्तावों का मूल्यांकन करना। इसके अतिरिक्त विभागों को के अधिकार प्राप्त समूह द्वारा विभिन्न चरणों के समापन के लक्ष्य को निर्धारण किया जाए। ठीक है, ये कुछ चार्ट दिया गया है, loss to state from levy of sub charges and cess. ठीक है, तो ये एस्टिमेट है रिवाइज्ड और बजट, ठीक, ये हो गया। अब परियोजना विकास प्रकोष्ठ क्या है, ठीक है, ये देख लेते हैं। तो परियोजना विकास प्रकोष्ठ जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के मध्य समन्वय स्थापित करते हुए निवेश योग्य परियोजनाओं के विकास के लिए एक पीडीएस की स्थापना को स्वीकृति दी गई है। ठीक है, सभी स्वीकृतियां जो है आवंटन के लिए भूमि की उपलब्धता और निवेशकों द्वारा स्वीकार्यता निवेश के लिए पूर्ण विस्तृत परियोजना रिपोर्ट के साथ परियोजना तैयार करना। ठीक है, निवेशक जो निवेश आकर्षण करने और उसे अंतिम रूप प्रदान करने के क्रम में ऐसे मुद्दे की पहचान करना जिनका समाधान करने की आवश्यकता है। ठीक है, और उन्हें अधिकार प्राप्त समूह के सक्षम समक्ष रखा जाना चाहिए। ठीक है, पीडीएस निवेश करने योग्य परियोजना जो है उसकी अवधारणा को विकसित करना और रणनीति तैयार करना उन्हें उसे कार्यान्वित और प्रसारित करने में मदद करेगा। ठीक है, अब क्या है आर्थिक रिकवरी, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है आर्थिक रिकवरी। तो वैश्विक अर्थव्यवस्था 2020 में लगभग साठ छः प्रतिशत तक गिरावट देखी गई है। ठीक है, ओईसीडी द्वारा ये जारी किया गया है।
इकोनॉमिक आउटलुक के अनुसार, ठीक है, इकोनॉमिक आउटलुक नाम का एक रिपोर्ट ये जो OECD जारी करता है उसमें कहा गया है कि वैश्विक जो अर्थव्यवस्था है वो 2020 में लगभग 6% की गिरावट में है। ओके, अब भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या कहा गया है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यक्रम जो एन एस, एन एस ओ है द्वारा जारी, जारी जो जीडीपी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019 से 20 के दौरान जीडीपी की वृद्धि दर 4.2 रही है, जो विगत 11 वर्षों की तुलना में सर्वाधिक निचले स्तर पर रही है। ठीक है, अब वास्तविक आधार क्या है? रियल टर्म्स पर प्रति आय में वृद्धि वर्ष 2019 से 20 में 3.1% और 18 से 19 में 4.2% था। राजकोषीय घाटा देख लें तो 2019 से 20 में जीडीपी का 4.59% तक पहुंच गया है, जो थोड़ा सा हाई है। ठीक है, तो ये सब पॉइंट्स आप याद रखना। राजकोषीय घाटा कितना है 2019 से 20 में, तो जीडीपी का 4.59%, तो इसे याद रखना। ठीक है, सार्वजनिक ऋण घरेलू उत्पाद अनुपात, ठीक है, तो इसमें क्या है कि वर्ष 2020 में सार्वजनिक ऋण जीडीपी अनुपात उल्लेखनीय रूप से बढ़कर 89.3% होने का अनुमान है। उल्लेखनीय वृद्धि के कारणों में शामिल है कोविड नाइन्टीन की प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप सार्वजनिक व्यय में वृद्धि तथा कर राजस्व और आर्थिक गतिविधियों में गिरावट। ठीक है, तो कोविड नाइन्टीन ने बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया है, तो ये थोड़ा एस्टिमेट है, आप देख लेना इसे। ठीक है, देखिए अब ये कुछ शेप दिया है रिकवरी का, तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। मैं अच्छे से आपको बताती हूँ ये रिकवरी का शेप, आप इसे अच्छे से देखना और याद ज़रूर कर लेना क्योंकि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ओके, तो देखिए मैं आपको शेप कर करके बताती हूँ। तो जेड शेप की रिकवरी, यह रिकवरी सबसे ज़्यादा आशावादी परिदृश्य की है। ठीक है, जिसमें अर्थव्यवस्था शीघ्रता से समृद्धि पथ पर प्राप्त कर लेती है। ठीक है, जैसे कि नीचे गया फिर ये ऊपर आ जाता है। ठीक है, तो जेड शेप की ये हुई। वी शेप की आप देख लो तो ये अगला सर्वोत्तम परिदृश्य है। ठीक है, जैसे कि क्या है कि आपका यहाँ से यहाँ पे था तो यहाँ से नीचे गया, लेकिन तुरंत ही ऐसे ऊपर भी आ गया रिकवरी। ठीक है, तो ये क्या है कि अर्थव्यवस्था शीघ्रतम से नुकसान की भरपाई करके पूर्ण स्थिति को प्राप्त कर लेती है तथा सामान्य रूप में जारी समृद्धि के रुझान में पुनः लौट जाती है। अब यू शेप की रिकवरी आप देख लो तो यहाँ पे हमारा ये ग्रोथ रहता है, लेकिन ये थोड़ा सा जब नीचे आ जाता है तो थोड़ा दिन रहता है, उसके बाद ये फिर ऊपर आता है। ठीक है, तो क्या है कि जिसमें अर्थव्यवस्था की पहले गिरावट आती है फिर कुछ समय तक संघर्षरत रहता है। ठीक है, अस्त व्यस्त रहते हुए निम्न समृद्धि दर प्रदर्शित करने के पश्चात धीरे धीरे बढ़त, बढ़कर पूर्णता स्तर पर पहुँच जाती है, तो उसे कहते हैं इस तरह, ठीक है। अब डब्ल्यू शेप की रिकवरी आप देख लो, तो पहले यहाँ पे हमारा ग्रोथ है, फिर डाउन हुआ, फिर थोड़ा सा अप हुआ, फिर डाउन हुआ, फिर रिकवरी हो जाता है। तो क्या है कि इसमें पहले समृद्धि दर की गिरावट आती है, फिर सुधार देखा जाता है या पुनः गिरावट आ जाती है और उसके बाद जो अर्थव्यवस्था वापस पटरी पर आती है। इस प्रकार डब्ल्यू जो शेप की चार्ट है यह प्रदर्शित करती है कोविड नाइन्टीन की द्वितीय लहर की स्थिति। जैसे कि अभी ये था, फिर पहला कोविड आया तो यहाँ चला गया, फिर थोड़ा सा रिकवरी हुआ तो फिर कोविड आ गया, फिर नीचे चला गया, उसके बाद फिर रिकवर होगा कुछ जब टाइम लगेगा ही, ओके। फिर आपका ये आ जाता है एल, सॉरी, ये आ जाता है एल शेप की रिकवरी, ठीक है। तो यह सबसे खराब स्थिति को दर्शाता है कि यहाँ पे हमारा ग्रोथ रेट है नीचे गया और ये चलता रहा, ठीक है। गिरावट आई और समृद्धि दर निम्न स्तर पर स्थिर ही रह जाती है, दीर्घकालिक तक ठीक नहीं होती है, ठीक है। और जे शेप की देख लो आप, तो ये क्या है, कुछ हद तक वास्तविक परिदृश्य है जो समृद्धि दर निम्नतम स्तर से शीघ्र ही ऊपर उठकर अत्यधिक ऊपर चली जाती है और वह बनी रहती है, ठीक है। तो के शेप की आप देख लो, अब के शेप है तो के आकार की रिकवरी को पर, परिदृश्य है कि अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्रों के खंडों को के अक्षर में पर मतलब कि कोई सेक्टर ऊपर जा रहा है, कोई सेक्टर नीचे जा रहा है, ठीक है। विभिन्न सेक्टर को ये दर्शा रहा है अर्थव्यवस्था में। तो ये भुजाएँ हैं, ये सब आप याद रखना, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जेड बी यू, मुझे लगता है अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, सारा मैंने शेप अच्छे से आपको बता दिया है, तो आप याद रख लेना, ठीक है। सात शेप के हैं, सातों शेप को आप अच्छे से याद रख लेना। PM care funds, okay, PM care fund क्या है कि हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने पीएम केयर फंड के के धन को राष्ट्रीय आपदा राहत कोष के में आंतरिक करने से संबंधित एक याचिका को खारिज कर दिया है, ठीक है, एनडीआरएफ में ये करने से, ठीक है। उच्चतम न्यायालय ने पीएम केयर फंड को फंड के बारे में कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां की हैं। तो क्या है टिप्पणियां, ये देख लेते हैं। यह कहते हुए कि दो विभिन्न संस्थाएँ, न्यायालय ने पीएम केयर फंड से एनडीआरएफ में धनराशि अंतरण हेतु निर्देश देने से अस्वीकार कर दिया है। एनडीआरएफ आपदा प्रबंधन 2005 के तहत स्थापित एक संविधिक कोष है। चूँकि पीएम केयर फंड जो है कोई सरकारी सहायता प्राप्त नहीं होती इसमें, ठीक है, इसलिए नियंत्रण और महालेखा परीक्षक द्वारा इसके लेखा परीक्षण की आवश्यकता नहीं है, ठीक है।
पीएम केयर फंड्स में योगदान करने के लिए किसी भी संस्था और व्यक्ति को प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता है क्योंकि यह स्वैच्छिक है। कोविड नाइन्टीन में व्युत्पन्न चुनौतियों का सामना करने के लिए नई राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन योजना की आवश्यकता को यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया गया कि यह बोधगम्य नहीं है कि आपदा आने के पश्चात एक योजना निर्मित की जाएगी। ओके, अब देख लेते हैं पीएम केयर फंड्स और एनडीआरएफ में डिफरेंस। तो गठन क्या है कि ये कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के दौरान 2020 में गठित किया गया और ये एनडी एनडीएमए एक्ट 2005 जो है उसके अधिनियमित होने के बाद राष्ट्रीय आपदा आकस्मिक निधि एनसीसीएफ के नाम को परिवर्तित करके और एनडीआरएफ कर दिया गया। ठीक है, उद्देश्य क्या है तो उद्देश्य देख लेते हैं। हाँ, यहाँ दोनों का उद्देश्य देख लेते हैं। तो पीएम केयर्स फंड का उद्देश्य क्या है, किसी भी प्रकार की राहत या सहायता हेतु समर्थन प्रदान करना, स्वास्थ्य देखभाल व दवा निर्मित सुविधाओं का निर्माण या उत्पन्न करना, वित्तीय सहायता पहुंचाना तथा भुगतान के अनुदान का समर्थन करना। और इसमें क्या है कि किसी भी खतरनाक आपदा की स्थिति या आपदा के दौरान आपातकालीन प्रक्रिया, राहत और पुनर्वास हेतु खर्चे को पूरा करना, गंभीर प्रकृति की आपदा की स्थिति में एस एस डी आर एफ को सहायता प्रदान करना। ठीक है, अब क्या है प्रशासनिक तंत्र। अब प्रशासनिक तंत्र में देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री पीएम केयर्स फंड के अध्यक्ष तथा रक्षा मंत्री, गृह मंत्री इसके पदेन न्यासी होते हैं। ठीक है, न्यासी बोर्ड के अध्यक्ष प्रधानमंत्री के पास न्यासी बोर्ड की तीन ट्रस्टी को नामित करने की शक्ति होती है। ट्रस्टी अनुसंधान, स्वास्थ्य विज्ञान और सामाजिक कार्य, कानून, लोक प्रशासन और परोपकार के क्षेत्र में जुड़े प्रसिद्ध व्यक्ति होते हैं। ठीक है, ट्रस्टी के रूप में नियुक्त व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता, समक्षता, क्षमता के साथ कार्य करेगा। और इसमें क्या है, निधि का प्रबंधन केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है। किस कृषि और किसान किसान कल्याण मंत्रालय के तहत कृषि और सहकारिता विभाग चक्रवात, सूखा, भूकंप, आग, बाढ़, सुनामी, ओलावृष्टि, भूस्खलन, हिमस्खलन, मेघ प्रस्फुटन, क्लाउड बर्स्ट, कीटों का हमला, पाला, शीतलहर आदि से जुड़े आपदाओं के लिए राहत गतिविधियों की निगरानी करता है, जबकि शेष प्रकृति आपदा की निगरानी गृह मंत्रालय द्वारा की जाती है। ओके, अब क्या है निधि का स्रोत। अब निधि का स्रोत क्या है कि यह पूर्णतः स्वैच्छिक अंशदान पर निर्मित है। एफ सी आर ए के तहत छूट प्रदान किया गया है अतः यह विदेशों में विदेशों में स्थित व्यक्ति और संगठनों से दान तथा आर्थिक सहयोग की को स्वीकार कर सकता है। इसमें क्या है कि इसमें कुछ वस्तुओं पर उपकर आरोपित कर संग्रहित किया जाता है, जैसे उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क संबंधित वित्त विधेयक के माध्यम से वार्षिक स्तर पर अनुमोदन किया जाता है, ठीक है। अब ये क्या है, लेखा परीक्षण अंकेक्षण। अब इसका क्या है कि निधि का लेखा परीक्षण स्वतंत्र लेखा परीक्षण के द्वारा किया जाता है, जिन्हें ट्रस्टी द्वारा नियुक्त किया जाएगा। और इसमें क्या है कि कैग जो है द्वारा इसके खाते का लेखा परीक्षण किया जाता है, ओके। अब है प्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट टैक्स टैक्स। तो क्या है, वह कर, यह वह कर है जो काराघात और कारापात उसी व्यक्ति पर पड़ते हैं जिसके ऊपर सरकार कर लगाती है। मतलब कि देखिए आप कि अगर मतलब कि आप कुछ खरीद रहे हो, अगर आप एक पेन खरीद रहे हो, ओके, पेन आप एक खरीदते हो, ठीक है, तो इस पेन का टैक्स आप पे करते हो, ठीक है, पेन का आप टेन रुपीज़ पे कर रहे हो, इसमें आपका टैक्स दो रुपया है, ठीक है, आपका आठ रुपये का पेन है लेकिन आप टेन रुपीज़ पे करते हो, तो टैक्स आप पे कर रहे हो, लेकिन जो मैन्युफैक्चर कंपनी है जो पेन को बना रही है वो सरकार को टैक्स पे करती है। टैक्स आप डायरेक्ट नहीं पे कर रहे हो, पे तो आप कंपनी को कर रहे हो और कंपनी वो कर रही है सरकार को, मतलब कि सरकार टैक्स तो कंपनी पे लगा रही है, ठीक है, टैक्स कंपनी पे लगा रही है, लेकिन टैक्स पे कौन कर रहा है, आप कर रहे हो, तो ठीक है, तो ये हो गया इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। लेकिन डायरेक्ट टैक्स में क्या होता है कि अगर आप कुछ कर रहे हो तो उसका मतलब जैसे कि आप इनकम टैक्स दे रहे हो, ठीक है, आप इनकम कर रहे हो तो उसका टैक्स आप पे ही लग रहा है, तो ये हो गया डायरेक्ट टैक्स, ठीक है। तो प्रत्यक्ष कर यही हुआ। तो जिस व्यक्ति पे कर लगा है, मतलब कि आप पे कर लगा है, तो पे भी आप ही को कर, आप ही करोगे अपने पैसे से, ठीक है, तो ये हो गया डायरेक्ट टैक्स। सरल शब्दों में प्रत्यक्ष कर वह वह कर वह कर है जहाँ कोई व्यक्ति का कोई कंपनी कर आरोपित करने वाले प्राधिकरण को प्रत्यक्ष कर का भुगतान करते हैं, मतलब खुद से वो कर का भुगतान करेंगे, ओके। इसे प्रगतिशील कर, प्रोग्रेसिव टैक्स कहा जाता है। प्रोग्रेसिव टैक्स मतलब कि अगर जिसका कम आय है उसको कम पे करना पड़ रहा है, मतलब परसेंटेज पे चलता है कि आपको टोटल सबको अगर चार परसेंट अगर करना है, अगर अब मतलब मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, अगर चार परसेंट करना है और अगर कोई आदमी दस रुपये कमा रहा है तो उसका चार परसेंट वो देगा, कोई बीस कमा रहा है तो उसका भी वो चार ही परसेंट देगा। तो जो दस रुपये कमा रहा है वो तो कम टैक्स दिया और जो बीस कमा रहा है वो ज़्यादा टैक्स आपको दे रहा है, ठीक है। तो ये प्रोग्रेसिव हो गया कि जैसे टैक्स बढ़ते गया, मतलब आपका इनकम बढ़ते गया, टैक्स भी आप ज़्यादा दे रहे हो।
तो देयता का अनुपात व्यक्ति या कंपनी की आय में वृद्धि के साथ बढ़ता जाता है, ठीक है। विभिन्न प्रकार के हैं, जैसे आयकर, निगम कर, लाभांश वितरण कर, प्रतिभूति लेन देन कर और अनुषंगिक लाभांकर कर, तो इस और संपत्ति कर। तो ये आप याद रखना कि इनडायरेक्ट टैक्स क्या है। जैसे कि क्वेश्चन आपको पूछ सकता है कि आपको ऑप्शन दे देगा कि ये ये टैक्स है, आपको बताना है कि कौन सा डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है, आपको कुछ पॉइंट्स दे देगा, तो आप उस टाइप से आप छाट सकते हो कि कौन सा डायरेक्ट टैक्स है, कौन सा इनडायरेक्ट है। तो इसलिए आप इसे याद कर लेना कि आयकर, निगम कर, लाभांश वितरण कर, प्रतिभूति लेन देन कर और अनुषांगिक जैसे फ्रिंज फ्रिंज बेनिफिट टैक्स और संपत्ति कर, ये सब डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। प्रत्यक्ष कर संबंधित सुधारों की आवश्यकता, आयकर संरचना की युक्तिकरण एवं सरलीकरण, कर प्रणाली में दरों की संरचना विगत 20 वर्षों से व्यापक तौर पर समान रही है, इसलिए टैक्स स्लैब्स को सही करना आवश्यक है, ठीक है। तो ये इंडिया टैक्स पेनिट्रेशन स्टेटस है, ठीक है। फाइव परसेंट पॉपुलेशन का दिया हुआ है, टैक्स पेयर पंद्रह मिलियंस है, ठीक है। वो एक्चुअली पेड टैक्सेस जो डायरेक्ट टैक्स पे कर रहे हैं, और फाइव जो टैक्स पेयर है पाँच सौ अठहत्तर मिलियन फाइव परसेंट, ठीक है, हु फिल्ड टैक्सेस, ठीक है, वो फिल्ड करते हैं tax. Tax to GDP ratio क्या है, seventy percent is equal to six percent direct tax plus eleven percent indirect tax है, ठीक है। सत्रह प्रतिशत इंडिया में जो है टैक्स पेयर हैं, मतलब टैक्स दे रहे हैं। इमर्जिंग इकोनॉमिक ट्वेंटी वन परसेंट, ठीक है, और O E C D average thirty four percent, okay. तो ये हो गया हमारा। नेक्स्ट है निगम कर की संरचना का सरलीकरण और छूटों की चरणबद्ध समाप्ति। ऊर्ध्वाधर छूट न्यायसंगत नहीं है, ठीक है, तथा साथ ही बड़ी संख्या में छूट प्रदान किए जाने के कारण राजस्व का अत्यधिक नुकसान होता है, ठीक है। और फिर कारा काराधार का विस्तार, यह निम्न निम्न कर दरों एवं सरलीकरण कर ढांचों के कारण संभावित राजस्व हानि की समस्या से निपटने में सहायत सहायता प्रदान करेगा। कर याचिका को कम करना, आवश्यक औचित्य और मूल्यांकन के बिना कार्यवाही प्रारंभ करने की कर अधिकारियों की प्रवृत्ति अपील की कम सफलता दर से परिलक्षित होती है, अतः विवाद समाधानों के वैकल्पिक उपाय प्रदान करने की आवश्यकता है, ठीक है। कर संग्रहण की दक्षता में सुधार करने के साथ साथ करदाता की सहायता के लिए कर प्रशासन में प्रौद्योगिकी के समावेशन की भी आवश्यकता है। वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ बेहतर तालमेल, चूँकि भारत व्यापारिक संबंधों और पूंजी खाता परिवर्तनीय के संदर्भ में वैश्विक स्तर पर बहुत अधिक एकीकृत है, ठीक है, इसलिए राष्ट्रीय स्तर पर विदेशी व घरेलू कंपनी के साथ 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 व्यवहार में अंतर को चरणबद्ध रूप से समाप्त किया जाना चाहिए। अब है कि प्रत्यक्ष कर व्यवस्था में सुधार, ठीक है, तो ये क्या है कि कुछ विगत वर्षों में उठाए गए कुछ कदम जो है वो है। तो व्यक्तिगत आयकर है, व्यक्तिगत आयकर वित्तीय अधिनियम 2020 के जरिए व्यक्ति व्यक्तियों और सहकारी समितियों को रियायत दरों पर आयकर का भुगतान करने का विकल्प प्रदान किया गया है, बशर्ते कि वे निर्दिष्ट छूट और प्रोत्साहन का लाभ ना उठाएं, ठीक है। लाभ वितरण कर जो है डीडीटी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूटरी टैक्स, ठीक है, का उन्मूलन। भारतीय इक्विटी बाजार के आकर्षण को बढ़ा बढ़ाने और निवेशकों के एक बड़े वर्ग को राहत प्रदान करने के लिए कंपनियों को एक चार दो हज़ार बीस से डीडीटी का भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। विवाद से विश्वास योजना, तो ये विवाद से विश्वास योजना भी इसका उद्देश्य लांबा ला, लंबित कर विवादों का समाधान प्रदान करना है, जिसके जिससे न केवल समय पर राजस्व सृजन होने की सरकार बल्कि मुकदमेबाजी की बढ़ती लागत को भी कम करने से करदाता को लाभान्वित किया जा सके, ठीक है। स्टार्टअप के लिए अनुपालन मानदंडों का सरलीकरण, स्टार्टअप को समस्या से छुटकारा दिलाने की कोशिश की गई है, जिससे मूल्यांकन प्रक्रिया का सरलीकरण, एंजल टैक्स से मुक्ति, समर्पित स्टार्टअप प्रकोष्ठ का गठन आदि सम्मिलित है। अपील दायर करने के लिए मौद्रिक सीमा में वृद्धि की गई है। करदाताओं की शिकायत मुकदमे को प्रभावित रूप से कम करने के लिए अपील दायर करने की मौद्रिक सीमा में वृद्धि की गई है। जैसे आयकर अपील अधिकरण जो है उसके समक्ष अपील दायर करने के लिए मौद्रिक सीमा 20 लाख रुपए से बढ़ाकर 50 लाख कर दी गई है। उच्चतम न्यायालय के समक्ष अपील दायर करने की सीमा जो है 50 लाख से बढ़ाकर 1 करोड़ कर दी गई है और सुप्रीम कोर्ट के पास 1 करोड़ से 2 करोड़ कर दी गई है, ठीक है। अब है हमारा नेक्स्ट टॉपिक है प्रत्यक्ष कर व्यवस्था में सुधार हेतु हालिया प्रयास, तो ये हो गया। अब इसका फर्स्ट है पारदर्शी कराधान।
पारदर्शी कराधान, ईमानदारी का सम्मान प्लेटफॉर्म, ठीक है। इसका उद्देश्य कर अनुपालन को सरल बनाना तथा ईमानदार करदाताओं को पुरस्कृत करना है, ठीक है। पोर्टल की मुख्य विशेषता क्या है? फेसलेस मूल्यांकन होगा, फेसलेस अपील होगा, ठीक है, करदाता चार्टर भी इसमें होगा, ठीक है। फेसलेस मूल्यांकन इससे क्या है कि करदाता और आयकर अधिकारी के मध्य संपर्क को समाप्त करने हेतु आरंभ किया गया है। इस प्रणाली के अंतर्गत किसी भी करदाता का चयन केवल data analytic and artificial intelligence का उपयोग करके कंप्यूटर के माध्यम से किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि इस तर्ज पर केंद्रीय अप्रत्यक्ष और सीमा शुल्क बोर्ड ने तुरंत कस्टम नामक एक पहल के तहत कंसाइजमेंट के फेसलेस मूल्यांकन का कार्य आरंभ किया है। ओके, थोड़ा सा ये वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, मैं शुरू में ही आपको बोली थी क्योंकि इसका थोड़ा कंटेंट ज़्यादा है, तो आप लोग पेशेंस बना के वीडियो फुल देखें। फेसलेस अपील क्या है कि इससे, इसके तहत अपील यादृच्छिक रूप से देश के किसी भी कर अधिकारी को आवंटित की जाएगी। अपील पर निर्णय देने वाले अधिकारी की पहचान को गोपनीय रखा जाएगा, ठीक है। करदाता चार्टर क्या है? यह आयकर अधिकारियों एवं करदाता वो दोनों के अधिकारियों और उत्तरदायित्वों को रेखांकित करता है। आय विभाग द्वारा समय पर सेवाएं सुनिश्चित करने से नागरिकों के सशक्तिकरण की संभावना में वृद्धि होगी। यह आयकर दाताओं की निजता एवं गोपनीयता के संरक्षण में सहायता प्रदान करेगा। यह आयकर कार्यालय के क्षेत्रीय अधिकार के क्षेत्र को समाप्त करने और समाप्त कर भ्रष्ट प्रथाओं को समाप्त करने का प्रयत्न करता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि गूगल, फेसबुक जैसी कंपनियों पर समकारी लेवी, डिजिटल सेवा कर, ठीक है। तो ये क्या है कि भारत ने 2020 में 2% दर से डिजिटल सेवा कर जो है डीएसटी आरोपित कर करने का निर्णय किया है। यह केवल भारत में स्थायी प्रतिष्ठानों के बिना उसके सेवा प्रदान करने वाली अनिवासी ई कॉमर्स कंपनियों पर लागू होगा। इसमें भारत में सभी गैर निवासी ई कंपनी संचालक या उनके द्वारा की जाने वाली वस्तु और सेवाओं की ऑनलाइन बिक्री शामिल है। गंतव्य है कि भारत में वर्ष 2016 में 6% की दर से समकारी लेवी की शुरुआत की गई थी, ठीक है। इसे भारत में अस्थायी प्रतिष्ठान नहीं रखने वाली गैर निवासी कंपनियों पर आरोपित किया गया था, ठीक है। इस लेवी को उसके द्वारा डिजिटल विज्ञापनों सेवाओं के से प्रत्यक्ष भुगतान पर लागू किया गया है। हालांकि इसमें शर्त यह है कि भुगतान की राशि जो है एक वर्ष में 1 लाख रुपए से अधिक होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलकर ई कॉमर्स कंपनियों को भी इसमें शामिल कर इस लेवी के दायरे को विस्तृत कर दिया गया। हालाँकि ई कॉमर्स कंपनियों के लिए इस लेवी की दर दो प्रतिशत है तथा चार्ज या अधिभार भी अलग से देय होगा। डिजिटल अर्थव्यवस्था में हुई वृद्धि के कारण इस बात को लेकर भी नीतिगत में बहस जारी है कि डिजिटल कंपनियों को कहाँ और कैसे भुगतान करना है। ठीक है, अनेक डिजिटल व्यवसायों मॉडलों को उनके देश में भौतिक उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है जहां उनके द्वारा बिक्री की जाती है, क्योंकि वे दूरस्थ बिक्री और सेवा प्लेटफॉर्म के माध्यम से ग्राहकों तक पहुंच सुनिश्चित करते हैं। आर्थिक सहयोग और विकास संस्था जो OECD है उसके आधार संरक्षण और लाभ हस्तांतरण फ्रेमवर्क के तहत संदर्भ के देशों द्वारा वार्ताएं की जा रही है कि डिजिटल फॉर्म फार्मों की उनकी भौतिक उपस्थिति या, या लाभ को ध्यान में रखने रखे बिना करों का भुगतान करना होगा। OECD ने इस मुद्दे के संबंध में निम्नलिखित दो स्तंभों का आधार और पर एक ब्लूप्रिंट खाका जारी किया है। दो स्तंभ कौन कौन से? फर्स्ट स्तंभ है जो डिजिटल कंपनी द्वारा किए जाने वाले लाभ निर्धारण और किसी किस देश को उन पर पहले कर लगाने का अधिकार है, ये संबंधित है। और दूसरा है कि एक तंत्र का प्रस्ताव करता है जो कुल प्रॉफिट पूल या कुल प्रॉफिट पूल से एक देश द्वारा वसूल वसूले जाने वाले कर की गणना से संबंधित है। ठीक है, अन्य संबंधित तथ्य क्या है? USTR, United State Trade Representative, Bharat द्वारा आरोपित डिजिटल कर के संबंध में एक जांच शुरू की गई है। यूएसटीआर कार्य कार्यालय ने घोषणा की है कि वह डिजिटल सेवा करों को लागू करने या इन्हें बढ़ावा देने को लेकर भारत और नौ राज्यों नौ अन्य देशों के विरुद्ध धारा 301 के तहत जांच शुरू करेगा, क्योंकि ये अमेरिकी कर कंपनियों के व्यवसाय को प्रभावित कर सकते हैं। उल्लेखनीय है कि यूएस ट्रेड एक्ट 1974 की धारा 301 अमेरिका को एक पक्षीय तौर पर प्रशुल्क और अन्य देशों पर व्यापार प्रतिबंध लगाने की अनुमति देती है। ठीक है, अब जीएसटी के बारे में कुछ है। जीएसटी जो है वस्तु और सेवा कर का विकास क्रम। ठीक है, वस्तु और सेवा कर जो जीएसटी की व्यवस्था तीन वर्ष पूर्ण हो गए हैं। ठीक है, जीएसटी के बारे में देख लेते हैं तो इसका जो इसको एक जुलाई को गठित किया गया था। यह एक सौ एकवें संविधान संशोधन के द्वारा को उत्पाद शुल्क और मूल्य संवर्धित या कर या वैल्यू एडेड टैक्स वैट सेवा कर, विलासिता कर, लग्जरी टैक्स आदि सत्रह अप्रत्यक्ष करों को सम्मिलित करके सबसे बड़े अप्रत्यक्ष कर के रूप में प्रारंभ किया गया था। मतलब ये अप्रत्यक्ष कर है, प्रत्यक्ष कर इसमें शामिल नहीं है, ठीक है। अभी आप हमने पहले प्रत्यक्ष कर के बारे में देखा था, पर ये अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। जीएसटी के अंतर्गत निम्नलिखित अप्रत्यक्ष करों को शामिल नहीं किया गया, जैसे बेशियल सीमा शुल्क, एंटी डंपिंग ड्यूटी, पेट्रोलियम उत्पाद और केंद्रीय उत्पाद शुल्क, मानव उपभोग वाले अल्कोहल, वैट आदि, ठीक है। वर्तमान में सभी उत्पादों जैसे कि पेट्रोलियम, अल्कोहल, रियल एस्टेट, विद्युत को छोड़कर सब पर जीएसटी लागू है। इन्हें पाँच पाँच प्रतिशत जैसे कि पाँच, बारह और अठारह और अट्ठाईस प्रतिशत के चार अलग स्लैब हैं, इसमें वर्गीकृत किया गया है। जीएसटी परिषद जो है संविधान के आर्टिकल दो सौ सेवेंटी नाइन ए के तहत स्थापित एक संवैधानिक निकाय है, ठीक है। जीएसटी से संबंधित मुद्दों पर संघ और राज्य की अनुशंसाएं प्रदान की प्रदान करती है। परिषद की अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा की जाती है। इसके अन्य सदस्यों में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री तथा अन्य राज्यों के कराधान और प्रभारी मंत्री शामिल हैं। इसकी अनुशंसाएं बाध्यकारी होती हैं और निर्णय सेवेंटी परसेंट बहुमत से होता है, ठीक है। अब अन्य महत्वपूर्ण शब्दावलियों को देख लेते हैं, जैसे कि है मुनाफाखोरी रोधी। जीएसटी लागू होने से कर की दरों में आई कमी और इनपुट टैक्स क्रेडिट में वृद्धि के कारण होने वाले किसी भी लाभ को कीमतों के अनुपातिक कमी के माध्यम से ग्राहकों को प्रदान किया गया है। इस उपाय को मुनाफाखोरी रोधी के रूप में जाना जाता है। इनपुट टैक्स क्रेडिट, इसका तात्पर्य यह है कि आउटपुट बिक्री पर टैक्स का भुगतान करते समय उस टैक्स को घटाया जा सकता है जो पहले ही इनपुट पर चुकाया गया हो। ई वे बिल क्या है कि जीएसटी व्यवस्था के अंतर्गत 10 किलोमीटर से अधिक दूरी तक बिक्री के लिए पाँच पचास हज़ार रुपये से अधिक मूल्य के माल की किसी भी खेप को ले ले जाने वाले कंसाइनमेंट को के प्रभारी व्यक्ति द्वारा अपने साथ रखा जाना जाने वाला आवश्यक दस्तावेज है, ठीक है। विगत कुछ माह में जीएसटी से संबंधित प्रमुख विकास क्रम पाँच करोड़ रुपए से अधिक टर्नओवर वाले करदाता को वर्ष 2021 में harmonise system of nomenclature H H S N code प्रदान किया करना चाहिए। एच एस एन कोड जो है जिसे विश्व सीमा शुल्क संगठन द्वारा विकसित किया गया है, सीमा शुल्क उद्देश्यों के लिए व्यापार की जाने वाली वस्तुओं के वर्गीकरण हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय नामांकन करण।
कोड है। वित्त मंत्रालय ने इस तथ्य की ओर संकेत किया है कि फर्जी जीएसटी इनवॉइस के जारीकर्ता एवं लाभार्थी को विदेशी मुद्रा संरक्षण और तस्करी निवारण अधिनियम के तहत हिरासत में लिया जा सकता है। वर्तमान में जीएसटी अधिनियम, आयकर अधिनियम और धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत कार्रवाई की प्रारंभ की जा रही है। ठीक है, उसके बाद क्या है, C O F E P O S A अधिनियम जो है 1974 का विदेशी मुद्रा के संरक्षण एवं संवर्धन और तस्करी की गतिविधियों की रोकथाम तथा इससे जुड़े कुछ मामलों का निवारण निरोध का प्रावधान करता है। ठीक है, उच्चतम न्यायालय ने लॉटरी दावा और छूट धूत गैम्बलिंग पर जीएसटी की वसूली को उचित ठहराया है। सुप्रीम कोर्ट ने अवलोकन किया है कि संविधान के आर्टिकल 366 के सब आर्टिकल 12 के तहत वस्तु की परिभाषा समावेशी है और कोई और वस्तु के लिए कोई प्रतिबंधात्मक अर्थ देने का कोई अभिप्राय परिलक्षित हो, नहीं होता है। ठीक है, अब जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर और संवर्धन विवाद। हाल ही में जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर और अनुमानित रूप से तीस हजार करोड़ रुपए की कमी को लेकर केंद्र और राज्य के बीच एक विवाद शुरू हो गया है। ठीक है, क्षतिपूर्ति उपकर इससे जुड़ा विवाद क्या है? गंतव्य है कि जीएसटी एक एकल कर है जो कई अन्य अप्रत्यक्ष करों को प्रतिस्थापित करती है। इससे उत्पाद और उत्पाद कर जैसे कर आरोपित करने की केंद्र की शक्ति समाप्त हो गई है। वही राज्य अब एंट्री टैक्स, वैट आदि नहीं लगा सकते। राजस्व के नुकसान से जुड़ी राज्यों की आशंकाएँ को दूर करने के लिए निम्नलिखित व्यवस्था की गई है। ठीक है, क्या है जीएसटी राज्यों जीएसटी अधिनियम 2017, ठीक है, को अनियमित किया गया था। इस अधिनियम के तहत यह अनुमान लगाया गया है कि राज्य की वार्षिक राजस्व वृद्धि 14% है। यदि किसी किसी राज्य की वार्षिक राजस्व वृद्धि 14% कम है तो वह राज्य इस कानून के तहत प्रतिकार अर्थात क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का हकदार होगा। ठीक है, राज्य को देता दे क्षतिपूर्ति की अनामित रूप से गणना की जाएगी और प्रत्येक दो महीने की अवधि के अंत में जारी किया जाएगा। ठीक है, अब इस अधिनियम के तहत क्षतिपूर्ति राजस्व की सृजन जो है जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकरण के माध्यम से किया जाएगा। इसके तहत नुकसानदायक और विलासिता की वस्तुओं पर पाँच वर्ष के लिए उपकर आरोपित किया गया है। वर्ष के दौरान एकत्र किए गए पूरे उपकर को जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर कोष नामक एक गैर व्यापक निधि में जमा करना आवश्यक है। एकत्रित क्षतिपूर्ति उपकर भारत संचित निधि में जमा होता है और फिर इसे भारत की लोक लेखा से स्थानांतरित कर दिया जाता है, जहां एक जीएसटी क्षतिपूर्ति उपकर कोष बनाया गया है। सॉरी, तो ये कुछ अन्य कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है। यहाँ पे देख ले, समाधान इसका ये निकल गया था। ये कुछ अन्य जो कीवर्ड्स हैं वो है। तो विवेकी राजकोषीय प्रोत्साहन जो है वो क्या है कि यह सरकार की नीति के कारण राजकोषीय घाटों में होने वाले वृद्धि को दर्शाता है या धीमी वृद्धि के कारण राजकोषीय घाटे में होने वाली वृद्धि से भिन्न है, जिससे स्वचालित स्तरीकरण का के रूप में संदर्भित किया जाता है, ठीक है। अब हस्तांतरण पश्चात राजस्व घाटा, ठीक है, ये क्या है, पीडीआरएस पीडीआरडी अनुदान वस्तुतः वित्त आयोग द्वारा प्रदत्त एक तंत्र है। वह राज्यों राज्यों की किसी भी हानि की केंद्र द्वारा क्षतिपूर्ति की जाती है। यह स्थानीय ग्रामीण निकायों को सहायता के पश्चात वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित अनुदान का सबसे दूसरा सबसे बड़ा खंड है। एफसी द्वारा अनुशंसित अन्य अनुदान है, जैसे ग्रामीण स्थायी निकायों के लिए अनुदान, शहरी निकायों के लिए, राज्य आपदा राहत कोष के लिए सहायता, ठीक है। ट्रेजरी सिंगल अकाउंटिंग जो है टीएसए, ये क्या है कि टीएसए सरकारी बैंक खातों की एक एकीकृत संरचना है जो सरकारी नकदी संस्था संसाधनों का समेकित दृष्टिकोण प्रदान करती है। टीएसए एक बैंक खाते या लिंक किए गए खाते का समुच्चय है जिसके माध्यम से सरकार अपनी सभी प्राप्तियों एवं भुगतान का लेन देन करती है। यह सरकारी नकदी संतुलन पर पर, पर प्रभावी एवं संलग्न नियंत्रण सुनिश्चित करता है तथा उधार लेने की लागत को कम करता है। अब क्या है जीडीपी ऋण जीडीपी अनुपात, तो भारत में ऋण जीडीपी अनुपात 56% है, उन्नत अर्थव्यवस्था में 150 से 200 के बीच रहता है। जीडीपी अनुपात जो है आर्थिक उछाल की अवधि के दौरान बढ़ता है और मंदी के टाइम कम होता है। ऋण जीडीपी अंतराल जो है एक अर्थव्यवस्था में अत्यधिक ऋण वृद्धि एवं संकट के रूप में लक्षण के रूप में विस्तृत प्रणालीगत जोखिम को इंगित करता है। बेसल थ्री के अंतर्गत जो है ऋण जीडीपी अनुपात और इसकी दीर्घकालिक प्रवृत्ति के माध्यम के अंतर का उपयोग काउंटर साइकिल साइक्लिक कैपिटल बफर के निर्माण के लिए एक गाइडेड के रूप में काम करता है, जो ट्रिपल सी बी का उद्देश्य है प्रणालीगत जोखिम की शुरुआत में ही बैंकों की सुरक्षा को सुदृढ़ करता है, ठीक है। प्रतिकूल शुल्क संरचना क्या है कि यह विनिर्माण उत्पादों के बजाय आगातों और उच्च कर की व्यवस्था को संदर्भित करता है। अब घरेलू वित्तीय बजट क्या है, तो आरबीआई के अनुसार निवल H S F H F S जो है वर्ष 2018 से 19 में जीडीपी का 7.2 है, जो बढ़कर 2019 से 20 में 7.7 हो गया है। निवल घरेलू वित्तीय बजट जो है नेट एच एफ एस है जो उसको निकाला जाता है सकल एच एफ एस माइनस वित्तीय देयता से, ठीक है। सकल घरेलू वित्तीय बजट जो है gross gross H F S मुद्रा बैंक जमा ऋण प्रतिभूतियों, म्यूचुअल फंड, पेंशन फंड, बीमा, छोटी बचत योजनाओं में निवेश को संदर्भित करता है। वित्तीय देयता के अंतर्गत बैंक, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी, एनबीएफसी, ठीक है, और आवास वित्तीय कंपनी के ऋण शामिल होते हैं। इसका कारण क्या है, वर्ष 2019 में अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन के कारण बैंक में ऋण की वृद्धि में कमी आई, इस कारण जो उपभोग में कमी भी आई, ठीक है। देश में बचत परिदृश्य में भारतीय परिवारों का योगदान 60 परसेंट है, ठीक है। पारस्परिक समझौता प्रकृति प्रक्रिया क्या है, mutual agreement procedure MAP MAP का संधियों के अंतर्गत संचालित एक वैकल्पिक विवाद समाधान है, जिसके अंतर जिसके तहत कर संबंधित विवादों को सुलझाने के लिए दो देशों के समक्ष अधिकारियों के मध्यवर्ताएं की जाती हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, ठीक है, ने आयकर नियमों में संशोधन किया है, जिसके अनुसार मैप के तहत 24 महीनों के समाधि के भीतर सुलझाना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, राष्ट्रीय लोक वित्त और नीति संस्था एन आई पी एफ पी, यह वित्त मंत्री मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त अनुसंधान संस्था है जिसे 1976 में स्थापित किया गया था। सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम अठारह अठारह साठ के तहत पंजीकृत है। इसके अधिदेश में विश्लेषित आधार प्रदान करके सार्वजनिक नीतियों का निर्माण और सुधार में केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों की सहायता शामिल है, ठीक है फ्रेंड्स। आज हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। कल मैं आपको बैंकिंग और मौद्रिक नीति से टॉपिक बताऊंगी। आज का टॉपिक कुछ बड़ा हो गया है। थैंक यू. अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और चैनल पे बने रहें। मैं सारा कंटिन्यू कर दूंगी, ज़्यादा इसका वीडियो नहीं बनेगा। मैं आपको बता देती हूँ कितना वीडियो बनेगा, जल्दी से मैं बता देती हूँ आपको। इसका थोड़ा सा लॉन्ग है, दस वीडियो में इसके कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप बने रहे चैनल पे, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर करें। And thank you.